दोनों कप्तान मैंच रफ्री के साथ टॉस के लिए थे यार टेल्स इस दपाल एंद टेल्स इडीज बहुत ही अच्छा टॉस जीते हैं ये परिस्तितियों का पूरा उप्यो करना होगा ये आरे ये आए इस पिन गेंबास को लाया जा रहा है यहां पोलिंग में परिवर्टन जिस तरह की शॉट पिछ बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं ये गेंबास अक्सर बल्ले बास बैक फुट पे ही खेलने की कोशिश में अपनी विकेट गवा देते हैं बहुत ही अलग किसम की फील लगाई है यहां कप्तान ने देखना बहुत दिल्चस्प होगा कि क्या करेंगे अब बल्ले बास नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए बहुत ही आक्रामक बल्ले बास है यह विशो क्रिकेट में उठा के खेल दिया है और यह छे रन एक पल के लिए तो मानो ऐसा लगा के सीधा कॉमेटरी बॉक्स में आ रही है यह चलिए देखते हैं कि अगली गेंज स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौझूद और यह शॉट पस एक रन ही निकाल पाए पिछले कुछ मैचों में बहुत ही बेरहमी से दुलाई की है एक फास बोलर्स की इनों ने इनकी धीमी गतिकी गेंज से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पारी यहीं सवाप्स हो सकती है और यह आउट ओ यह क्या नो बॉल का इशारा अमपार का इशारा नो बॉल और बाच्पन को एक फ्री हिट मिला बल्ले बाज इस गेंज पे बिना किसी खत्रे के कहीं भी बल्ला गुमा सकते हैं फ्री हिट जो आने वाली है चुरा लिया है एक रण बड़ी आ रण इंबिट्रीन डविकेट्स बोलिंग में परिवर्तन तेज गेंज बाज को लाया जा रहा है इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूचबूच और नियंत रण के साथ गेंज बाजी करनी होगी यहाँ खेल दिया है गाप में और ये एक रण डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौजूद उठा के खेल दिया है खुबसूरत शौट और ये सीधा बाउंडरी के पार ऐसे फॉर्म में खेल रहे है यहाँ जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म फिस लाइफ वाह क्या बात है जो मदद इस गेनबास को इस शौर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाए थे यहाँ और ये आउट बहुती निराश लग रहे हैं बहुती दिल्चस्प होगा अगर इन्होंने अभी एक शौर्ट पिछ बॉल डाल दी बल्लेबास को बहुती नजाकत से उठा दिया है वहाँ छे रन ये एक ऐसे बल्लेबास है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे बहुती बढ़िया शौर्ट पोती बढ़ा सिक्स जाने जाते हैं ये बल्लेबास ऐसे शौर्टों के लिए और जब फॉर्म में हो तो इन्हें रोकना ना मुम्किन होता है बल्लेबास अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की तिशा में खेल के आउट हुए हैंगे इसलिए अब पॉइंट पे फिल्डर मौजूद जो मदद इस गेन बास को इस शौर्ट से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए इनकी धीमी गति की गेन से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पार यहीं सबाप्स हो सकती है बॉल सीदा फिल्डर के हाथ में कोई रनने है कप्तान की आज जितनी तारीफ करो कम होगी बहुत ही अच्छे फिल्ड प्लेस्मेंट्स लगाए है आज यहाँ बहुत ही बढ़िया पिछ रही है यह शुरुआत में गेन बास को मदद जरूर मेगी लेकिन अब बल्ले बाजी के लिए एक दम अनुकूल है और यह शॉट बस एक रहन ही निकाल पाए बोलिंग में परिवर्तन तेज गेन बास को लाया जा रहा है बहुत ही बड़ा सिक्स मानो कह रहे थे के जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानो हर बॉल पे छक्का मार देंगे चुरा लिया है एक रण बड़िया रण बिट्मिन दिकेट्स इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरण के साथ गेनबाजी करनी होगी यहां जोट गेनबास के बुरे अकड को चकना चूर करती हुई छे रण इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेन का हमारेंगे टीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौजूद खेल दिया है गाप में और यह एक रण जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा पोलिंग में परिवर्तन तेज गेनबास को लाया जा रहा है पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेल के आउट रहे हैंगे इसलिए अब पॉइंट पे फील्डर मौजूद बहुत ही अच्छी थाल मेल तोनों बल्लेवासों के बीच में पढ़िया राणी पीदर केट्स जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा उठा दिया है छे रन जैसे ही बैक पे लगी थी कोई दो राए नहीं था कोई सदेह नहीं था कि यह छे रन है हवा में उठा दिया है और यह छे रन कोई मौका नहीं था वहां फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए इनकी धीमी गती की गेंच से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पार यहीं सवाप्स हो सकती है और यह शॉट बस एक रहन ही निकाल पाए इनकी आखरी बॉल यह रही आपके सामने है इसी के साथ पहले इनिक्स की समापती यह देखना बहुती दिल्चस्प होगा कि क्या रणनीती के साथ आते हैं बल्ले बाज यहाँ इससे चेज़ करने और यह आ रहा है विकेट तेज गेनबास को लाया जा रहा है इस तरह की शॉट पिछ बॉलिंग के लिए इस चेज़ को लाया जा रहा है इस पॉइंट प्रेफिल्डर लगाया है कप्तान ने चुरा लिया है एक run बढ़िया running between the wickets इन दोनों की आज इतनी बहतरीन running between the wickets रही है कि मानू ऐसा लगता है कि कोई इन्हें नहीं रोख सकता एक extra run चुराने से बहुती बढ़िया तालमेल दोनों बल्लेवाजों की बीच में अच्छी running between the wickets खतरनाग गेन और सीधा बल्लेवाज के शरीप लगी जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा उटा के खेल दिया है शांदार बल्लेवाजी और ये छे रन ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म उफ इस लाइफ वह क्या बात है उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका ये तो तौफे में दी गई गेन थी और बल्लेवाज बिल्कुल भी नहीं चुके बहुती बढ़ी अताल मेल दोनों बल्लेवाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन दे विकेट्स इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुती सूचबूच और नियंत रन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहां खेल दिया है गाप में और यह एक रन इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रनिंग बिट्वीन दे विकेट्स रही है कि मानो ऐसा लगता है कि कोई इन्हें नहीं रोक सकता एक एक एक्ष्टा रन चुराने से इन्हें गलत भी नहीं कह सकते मैच की परिस्तिती ही कुछ ऐसी है कि इन्हें हर गेंद पे बल्ला तो गुमाना ही होगा हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाए थे यहां और यह आउट बहुती निराश लग रहे हैं पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की तिशा में खेल के आउट हुए हैंगे इसलिए अब पॉइंट पे फिल्डर मौजूद बहुत ही अच्छी थाल मेल दोनों बल्ले वाजो के बीच मैं बढ़्या रानिंग इट्वीन डरिकेट्स इन दोनों की आज इतनी बहतरीन running between the wickets रही है कि मानू ऐसा लगता है कि कोई इन्हें नहीं रोख सकता एक extra run चुराने से दिखते हैं TV Empire क्या कहते हैं इस run की यहाँ कोई अवश्यक्ता नहीं थी क्या वो समय पे पहुँच पाएंगे बढ़िया pick up and throw थर्ड अंपायर की decision का इंतजार और यह out बल्ले बाज अपनी पहली game की तयारी करते हुए लाइन और लेंग मापने में तो एक second नहीं लगाते यह बहुत ही बढ़िया six बोलिंग में परिवर्दन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहाँ बल्ले बाज अपनी पहली game की तयारी करते हुए बढ़ नहीं पाये थे यहाँ gain को ठीक से थोड़ी सी टाइमिंग में चूक हुई और gain सीध है फिल्डर के हाथ में बहुत ही आक्रामक बल्ले बाज है यह विशो क्रिकेट में हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहाँ और यह आउट बहुत ही निराश लग रहे हैं पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की तिशा में खेल के आउट हुए हैंगे इसलिए अब पॉइंट पे फिल्डर मौजूद बल्ले बास की आँखे तो चीविल की आँखों की तरह हो चुकी है गेन पास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का जब यह अपने रंग में आ जाते हैं तो मानो जैसे पुरी स्टेडियम में होली खेली जा रही है नजाकत से खेल दिया है सिंगल के लिए इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रणिंग बिट्वीन तरह ही है कि मानो ऐसा लगता है कि कोई इन्हें नहीं रोख सकता एक एक एक्ष्टा रन चुराने से उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बहतरीन चौका चलिए देखते हैं कि अगली गें स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहां और यह आउट बल्ले बाज अपनी पहली गेंग की तयारी करते हुए बॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रण फील्डिंग में परिवर्तन ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म उफ इस लाइफ वा क्या बात है बड़ा ही लूश शॉट खेल गए रंडिट बढ़ाने के कोशिश में बहुत ही निराश होंगे वहाँ मौका तो था पिछली गेंद पे पर पूरी तरह चुके इन्हें गलत भी नहीं कह सकते मैच की परिस्तिती ही कुछ ऐसी है कि इन्हें हर गेंद पे बल्ला तो गुमाना ही होगा पूरी तरह मिस्स किया वहाँ बहुत ही निराश होंगे वहाँ मौका तो था पिछली गेंद पे पर पूरी तरह चुके ओ ये बॉल तो लगी होगी उनको इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूचबूच और नियंतरन के साथ गेंद बाजी करनी होगी यहाँ बढ़िया टाइमिंग एक रन असानी से पूरी किये जा सकती है और बल्लेबास दो रन का कॉल देते हुए बहुती बढ़िया टालमेल दोनों बल्लेबासों की बीच में अच्छी रनिंग मिट्वीन दे विकेंट्स बल्लेबास अपनी पहली गेंग की तयारी करते हुए और ये शॉट बस एक रन ही निकाल पाए क्या मैच देखने का अफसर प्राप्त हुआ है आज स्टेडियूम खचा-कच बरी हुई और मैच अपने आखरी ओवर तक जाती हुई ओहो हो उठा के खेल दिया है खुबसूरत शॉट और ये सीधा बाउंडरी के पार फील्डिंग में परिवर्तन ये एक ऐसे बल्ले बाज है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहां और ये आउट बहुती निराश लग रहे हैं ओ बहुती बहुती बहतरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पर फील्डर लगा दिया थे हवा में खेल था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहां और ये आउट दोनों पीमों के प्लियर एक दूसरे का हाथ मिलाते हुए और इसी को कहते हैं जेंटलमेंस केम अभसरे कर दोनोंग तरह बास हैं हैं जग्या प्यो Jiang सबस्चराइम जड़ मेंगा कुट सब्सक्राइम और जिका था दो बड़ी तरह दोनिए वह नहीं है एक रौप में अद्सक्पराइम तरह दोती टीए क्रीए ड़े इस स्ट्राइल फिसल्डरी आवख